अजाग नेशन न्यूज, पैनी नजर, हर खबर थाना सिरोली के गाउं हाजीपुर निवासी दो लोग बायक से सामान लेने बाजार जा रहे थे कि शुप्री के पास बट्टे के सामने बायक अनियंतरत होकर अचानक बीवार से टकरा गई जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई, दूसरा व्यक्ति घायल हो गया 108 एंबुलेंस से बरेली जिलास्पताल भेजा, मिर्तक के सब को मोर्चरी में रख दिया और घायल को भरती कर लिया जहां उसका उप्चार किया जा रहा है मिर्तक दिन दियाल के वतीजे रूपराम की साधी सुक्रवार को है, ब्रसपतिवार को मंडब था हाजिपुर से बारात करेली आनिती सामान लेने के लिए दिन दियाल और सतीष बायक से जा रहे थे राश्ते में गाउन सिपुरी में इट हट्टे के निकट बायक पत्थर से टकरा कर अनियंतरत होकर दीबार में गुझ गई दोनों के गमधीर चोट आई, इसके बाद दिन दियाल को त्रिभीम सेन ने दम तोड दिया दोनों को पुलिस ने 108 एम्बूलेंस से जिला अस्पताल भेज दिया, डाक्टर ने दिन दियाल को म्रत घोशित कर दिया, सब को मोर्चिरी में रखबा दिया, सतीष का उपचार चल रहा है यह सर शीपरी के वाजीपर के रहने वाले हैं, और यह साधी का महल था, साधी में हुए थे, सतीष, और दिन दियाल जी जी घर के हैं, तो यह बहां पे गहते हैं, मतलब शीपरी अपने सामान लेने के लिए, तो बहां बाईचांस किसे आइक्टेंट हो गया, पत्त्र बत् किसका, जी, साधी सर आज ही है, आज मंड़ा पे कल बराज जाएगी, यह सर तो कंफरम नहीं है, मेरे को भी, जी, अजाद नेशन न्यूज, पैनी नजर, हर खबर